तो गाइस आज के इस वीडियो में एक खास चीज आपको दिखाने वाला हूँ जैसा कि आपको स्किन पे दिख रहा होगा तो ये जो है एक ब्रीज है जो कि पूरा का पूरा पानी में समाग गिया है और ये एक मतलब गंगा नदी में इस्तित है और ये सुल्तान गंज से सलमण पार आने के बाद कुड़ा का पूरा फिरिज 2020 धैच जैसे कि आप देख पा रहे हूंको पूरा यहां से दिख पार हूंगो कि सटर अभगदर का महोल मचा हुआ है और कि सटरे से रेत जो है यहां पह compliance का जो द्धार है तो गाइस ये पताने मतलब क्या हुआ अचानस से इससे पहले भी इससे पहला साल जो है मतलब गुजरा है उस साल में एक पाया का पूरा इस्टेक्चर गिर गया था और अभी आप देख पारेंगे जितना भी मतलब नदी में इस्टेक्चर था जितना भी नदी में पाया था वो पूरा का पूरा गंगा नदी में समा गया है तो गाइस यही सब खास थोरा सा मैं सोचा आप लोग को अपडेट दे दू थोरा सा दिखा दू तो जैसा कि आप देख पा रहोंगे तो अल्रेडी आप पहले किसी और चैनल के थुरू देखे होंगे और अभी दकु दिखा रहा हूँ द्रिखा तो गाइस जैसा के देख पा रहे होगे तो आपको पानी का जो धार है वो दिख रहा होगा पूरा का पूरा जो है बीज जो है किस तरह से नदी में समा चुका है तो गाइस आपको मतलब इस जगे का पूरा भीयो आपको दे दिया मतलब उस तेम में जो घटना हुआ था उस तेम में हमारा कुछ मतलब फ्रेंड जो था वहीं पे मौझूद था जो की ये घटना केप्चर कर चुका है आप लोग के लिए किया है तो आप देख पार होंगे किस तरह से पानी का धार अभी पानी उफान मार रही है इस तरह से मतलब पूरा जो है सुल्तान गंज अगवानी साइड बिरिज जो है पूरा का पूरा मतलब गंगा नदी में समा चुका है मतलब जितना भी उसका structure जितना भी उसका पाया था वो पूरा पानी में समा चुका है तो गाइस आप ये वीडियो देखिए और comment section में जरूर से अपना राही दीजिएगा और गाइस हो सकता है मेभी मैं next वीडियो जो लेके आऊंगा अभी उस जगे पे क्या इस्तिती है उस जगे का क्या हालत है उसके बारे में next वीडियो लेके आऊंगा जूम आउट करके आपको दिखा रहा हूं तो गाइस कमाल दमाल ब्लोग के साथ में कमाल दमाल अपडेट के साथ में सब तक के लिए बाई बाई जहीन जय भारत